नमस्कार दोस्तों आपका बहुत-बहुत स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चानल दे ट्रेडबुल ओफिशल में दोस्तों इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि बैंक निफ्टी आज expiry के दिन 15 December को कहां पे कामकाज कर सकता है आपके call put के क्या target रहेंगे पर उससे पहले एक advisory दोस्तों जितने भी आप safe traders हैं प्लीज आज next week की series में मतलब की सिर्फ और सिर्फ 22 December की series में काम करिएगा अपनी capital को respect करिए current series बहुत volatile होती है आप सस्ती calls के फीचे मत भागें अपने पैसे को बचाएं hero zero या ऐसी term से बचें देखिए आपने बहुत मेनत से पैसा कमाया है hero zero के लिए नहीं ठीक है सोच समझ के rating करें अब देखते हैं पहले market ने कल कहां पे कामकर्ज किया था इसी level पर दोस्तों market ने हमें एक profit booking पहले दिखाई और market immediately open होते ही नीचे की दरस चला गया market ने gap fill करने की पूरी कोशिश की और उसके बाद market ने फिर वाप्रस एक pullback लिया pullback लेने के बाद market जो थी 44,120 इस level तक market पहुंच चुकी थी दोस्तों इसके बाद फिर market ने एक यहां से rejection ली और market ने एक W pattern बनाते वे double bottom बनाया और इसके बाद एक जबरदस्त उपर की दरफ moment मिली जो हमने capture भी की दोस्तों इस pullback के बाद market ने दिखिए यहां पर अपना lifetime high दुबारा से 44,000 back 50 के अंदर mind it 44,151 नया ETH market ने यहां पर बना दिया दोस्तों इसी level पर market ने यहां पर हमें एक rejection दी rejection देने के बाद market फिर pullback लेते हुए नीचे की तरफ एक जर्नी में जहां पहुंची तकरीबन दो बज़े तक हम यहां पर अपने दिन के low के आसपास पहुंच चुके थे market में फिर एक pullback लिया और तीन बज़े के बाद market फिर एक नीचे की तरफ आते हुई मतलब close हुई और closing हमें मिली तकरीबन 44,049 लेवल के आसपास अब आज क्या हो सकता है market में देखिए उसके लिए आपको global sentiment समझना जरूरी है और global sentiment में आपको यह पता होना चाहिए market में हो क्या रहा है तो कल FOMC Fed की meeting थी 50 BPS points से rate hike हुआ है market के अंदर US में और इसको market ने थोड़ा सा negative लिया है और अगर हम Dow Jones की बात करें DJI minus 142 points बंद हुआ है अगर हम बात करें यहाँ पर NDX की NASDAQ broader index की तो minus 93 points अगर हम SNP index की बात करें तो SNP नहीं यहाँ पर तक्रीवन minus 24 points के आसपास यहाँ पर बंद गया है अगर हम SDX Nifty की बात करें तो SDX Nifty यहाँ पर तक्रीवन इस टाइम पर flat चल रहा है तक्रीवन 13 points तो यहाँ पर हम जो चीजों की बात करें वह यहीं दिखा रही है कि market एक आपको flat to negative opening दे सकता है मतलब उमीद की जा सकती है market के अंदर एक flat to negative opening बैक Nifty में तक्रीवन possibility है market में 44,000 levels के आसपास मतलब एक आपको यहाँ पर कहीं opening market में 44,000 के आसपास open होती हुई market दिख सकती है क्रीवन पचास point का आप मानके चलिए ज्यादा बड़ा gap down या बहुत बड़ा flat opening ही देखता हुई नजर आ रहा है तो यहाँ पर game simple है अगर market 44,000 के नीचे आपको जाती हुई नजर आ रही है तो definitely put की position ले targets 44,000 के नीचे market में पहला target आएगा 43,900 का और दूसरा target होगा 43,825 का उपर की तरफ दोस्तो call की side में तब position हम लेंगे जब market आपको 44,000 44,090 का level breach करता हुआ नजर आए तो इसके उपर call की positions में ही बैठिएगा और जो targets आपके ऊपर की तरफ होंगे वो पहला target 44,180 और दूसरा 44,225 तक के आपको देखने को intraday में मिल सकते हैं तो उमीद है दोस्तों आपको वीडियो परसंद आई होगी अगर आई है तो like का बटन जूर प्रिस करिएगा आपने गरभी तक चैनल को subscribe नहीं किया तो please subscribe कर लीजिए ताकि मेरी कोई भी वीडियो आपसे miss ना हो live stream को देखते नहें because उसके अंदर स्चों में level mark करता हूँ definitely आपका उसका भरपूर फायदा उठा सकते हैं तो जल्द ही मिलेंगे अगली वीडियो में तब तक के लिए नमस्ते थैंक्यू और बापायदा